साहिल जी का कमेंट है कि आजकल crystals बहुत फेमस हो रहे हैं और अलग अलग दिशाओं के लिए अलग अलग टाइप के crystals यूज़ किए जाते हैं, तो आपका क्या विचार है, क्या हम crystals यूज़ कर सकते हैं? अब मैं आपको बताऊं, जो crystals होते हैं ना, वो हार्ड कोर अर्थ एलिमेंट का प्रतीक है। जनरली कई जगहों पे मेडिटेशन, जो मेडिटेशन सेंटर्स होते हैं, वहाँ पे crystals का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि अगर आप किसी क्रिस्टल के सामने, अगर वो प्योर क्रिस्टल है, अगर आप किसी क्रिस्टल के सामने बैठकर आप मेडिटेशन करते हैं तो आपको डीप ट्रांस में जाने में उससे बहुत मदद मिलती है, क्योंकि क्रिस्टल जो है वो सिस्टम को स्लो डाउन करते हैं, अर्थ एलिमेंट का प्रतीक है। लेकिन क्या हम उनको अपने घरों में यूज़ कर सकते हैं? नहीं। अगर हम अपने घरों में crystals को यूज़ करते हैं तो क्रिस्टल क्या करता है, उस पर्टिकुलर एरिया की एनर्जीज को बहुत ज़्यादा स्लो डाउन कर देता है। आपको लथार्जिक फीलिंग आने लगती है, आपका काम स्लो हो जाता है, सिस्टम स्लो हो जाता है। तो इसलिए कभी भी घरों में crystals को यूज़ नहीं करना चाहिए, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, रॉ क्रिस्टल हो या पॉलिश्ड crystals हो। कांच है तो उसका कोई इफेक्ट नहीं है। जनरली डुप्लीकेट crystals मार्केट में अवेलेबल है कांच की फॉर्म में, शीशे की फॉर्म में, तो वो तो वेस्ट है, उनका कोई इफेक्ट नहीं है। लेकिन अगर ओरिजिनल crystals अगर आप यूज़ करते हैं अपने घरों में, तो कोशिश कीजिए कि उन crystals को पैक करके रखें। जब आप crystals को पैक करके रखते हैं तो उनका इफेक्ट जो है वो ख़त्म हो जाता है या नलीफाई हो जाता है। लेकिन अगर आप ओपन में किसी बाउल में crystals वगैरह रखोगे तो सिस्टम को स्लो करेंगे, काम भी स्लो होगा, हेल्थ भी स्लो डाउन हो जाएगी, लथार्जिक फीलिंग भी बनी रहेगी। तो मैं crystals को यूज़ करना आ, मना करता हूँ, नहीं करने चाहिए किसी भी प्रकार के crystals घरों में या ऑफिसेज में यूज़। धन्यवाद।